नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Cm Hemant आज निःशुल्क आवासीय कोचिंग योजना का करेंगे शुभारंभ। राज्य सरकार अत्यंत संवेदनशील जनजातीय समुदायों के एक सौ छप्पन विद्यार्थियों को Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग तथा अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी कराएगी। चयनित विद्यार्थियों को निःशुल्क आवासीय कोचिंग की सुविधा प्रदान की जाएगी, जिसकी जिम्मेदारी डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजातीय शोध संस्थान Ranchi को दी गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को निःशुल्क आवासीय कोचिंग योजना का शुभारंभ करेंगे। बता दें, विद्यार्थियों के चयन के लिए अभ्यर्थियों से आवेदन मांगे गए थे। अभ्यर्थियों का चयन दसवीं, बारहवीं एवं स्नातक के प्राप्तांकों के आधार पर हुआ है। इसके लिए अभ्यर्थी की आयु सीमा 21 से लेकर 40 वर्ष के बीच निर्धारित की गई थी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग तथा कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षाओं के लिए आवेदन भर चुके अभ्यर्थियों को चयन में प्राथमिकता भी दी गई है। बता दें, राजधानी Ranchi के मोराबादी स्थित डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजातीय कल्याण शोध संस्थान के सभागार में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन निःशुल्क आवासीय कोचिंग का उद्घाटन करेंगे। डुमरी उपचुनाव के लिए बेबी देवी और यशोदा देवी ने दाखिल किया नामांकन। डुमरी विधानसभा उपचुनाव के लिए नामांकन के आखिरी दिन दोनों प्रमुख उम्मीदवारों ने पर्चा दाखिल कर दिया है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता बेबी देवी ने इंडिया के उम्मीदवार के तौर पर, वहीं आजसू के नेता यशोदा देवी ने एनडीए के उम्मीदवार के तौर पर नामांकन दाखिल किया है। बता दें, बृहस्पतिवार को दोनों उम्मीदवारों ने गिरिडीह में पर्चा दाखिल किया। यशोदा देवी के नामांकन में आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो, पूर्व सांसद डॉक्टर रविंद्र राय, विधायक रणधीर सिंह, डुमरी के बीजेपी नेता प्रदीप साहू शामिल हुए। वहीं दिवंगत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी के नामांकन में झामुमो विधायक मथुरा महतो, कांग्रेस विधायक जयमंगल सिंह, योगेंद्र महतो व अन्य शामिल हुए। डुमरी में 5 सितंबर को वोटिंग होगी, वहीं 8 सितंबर को मतगणना कराई जाएगी। इसी दिन परिणाम भी घोषित कर दिए जाएंगे। बाबूलाल मरांडी ने शुरू की संकल्प यात्रा। Jharkhand बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी की संकल्प यात्रा का आगाज हो गया है। पूर्व मुख्यमंत्री ने संताल परगना के साहेबगंज जिला स्थित बरहेट प्रखंड के भोगनाडीह में संताल हुल के नायक सिद्धू कान्हू के प्रतिमा पर माल्यार्पण कर संकल्प यात्रा की शुरुआत की है। यहाँ सिद्धू कान्हू के वंशजों ने पारंपरिक रीति रिवाज से भोगनाडीह में बाबूलाल मरांडी का स्वागत किया। राजमहल विधानसभा सीट से बीजेपी विधायक अनंत ओझा भी बाबूलाल मरांडी के साथ मौजूद थे। गौरतलब है कि बाबूलाल मरांडी की संकल्प यात्रा 17 अगस्त से अगले 40 दिनों तक चलेगी। पहले चरण में बाबूलाल मरांडी संताल परगना की 18 विधानसभा सीटों को कवर करेंगी। वहीं पिछले चुनाव में संताल में बीजेपी को नुकसान पहुंचा था।
पैसों के विवाद में हुई थी भाजपा नेता राजेंद्र प्रसाद साहू की हत्या। लातेहार के बालूमाथ में हुए भाजपा नेता राजेंद्र प्रसाद साहू की हत्या पैसे के लेन देन की वजह से हुई थी। जांच के दौरान यह खुलासा हुआ है कि भाजपा नेता के द्वारा एक बड़ी रकम की लेन देन कुछ ऐसे लोगों के साथ की गई थी जो एक प्रतिबंधित नक्सली संगठन के साथ जुड़े हुए थे। रकम काफ़ी बड़ी थी, इसलिए इसे लेकर लगातार राजेंद्र साहू के साथ विवाद चल रहा था। Jharkhand के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने बताया है कि भाजपा नेता के हत्याकांड में शामिल तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि शूटर की तलाश की जा रही है। इसके लिए एटीएस और जिला पुलिस की टीम लगी हुई है। डीजीपी के अनुसार गिरफ्तार तीनों आरोपी हत्या की साजिश रचने में शामिल थे और शूटर को इन्हीं के द्वारा पनाह दिया गया था। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार एक उग्रवादी संगठन के पाँच करोड़ के लेन देन में उपजे विवाद की वजह से ही राजेंद्र साहू की हत्या की गई है। सुपरस्टार रजनीकांत ने राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से की मुलाकात। सुपरस्टार रजनीकांत Jharkhand दौरे पर हैं। यह उनका बेहद ही निजी दौरा है। बुधवार शाम साढ़े छः बजे वह इंडिगो की फ्लाइट से दिल्ली से Ranchi पहुंचे और सीधे राजभवन चले गए। वहां उन्होंने राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से मुलाकात की। इसकी भनक किसी को भी नहीं लगी। इस निजी मुलाकात के दौरान राज्यपाल ने एक्टर रजनीकांत को उपहार स्वरूप एक पुस्तक भी भेंट की है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक गुरुवार सुबह एक्टर रजनीकांत रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिके के मंदिर में गए और पूजा अर्चना की। दरअसल रजनीकांत खुद को प्रोटोकॉल सिस्टम से अलग रखते हैं। उनकी पहचान बेहद ही सरल इंसान के रूप में होती है। सूत्रों के मुताबिक रजनीकांत का पहले से ही राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से संबंध रहा है। दोनों तमिलनाडु के हैं। खास बात है, राजभवन की ओर से भी बताया गया है कि यह एक शिष्टाचार मुलाकात थी। कागज में सिमटा शिक्षा का अधिकार कानून। राज्य में शिक्षा का अधिकार कानून कागज पर सिमट कर रह गया है। हालात ऐसे हैं कि हर वर्ष निजी विद्यालयों में आरटीई कोटे के अंतर्गत निर्धारित सीटों पर नामांकन में बड़े पैमाने पर गोलमाल होता है। इस बार शिक्षा विभाग की सख्ती की वजह से परिस्थितियां थोड़ी बदली जरूर है। अब इसके साइड इफेक्ट नजर आने लगे हैं। इस बार कोटे के लिए निर्धारित सीटों पर नामांकन ही नहीं हो पाए हैं। ऐसे में सवाल यह उठने लगा है कि आखिरकार वंचित समूह और कमजोर वर्ग के बच्चे निजी स्कूलों में नामांकन क्यों नहीं ले पा रहे। बता दें, Jharkhand पेरेंट्स एसोसिएशन के अध्यक्ष अजय कुमार राय का मानना है कि शिक्षा विभाग और निजी स्कूल प्रबंधन की मिलीभगत से कमजोर और वंचित वर्ग के बच्चे नामांकन से ही वंचित हो जाते हैं। भाजपा प्रतिनिधिमंडल ने की डीजीपी से मुलाकात। राज्य की विधि व्यवस्था को लेकर भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष सह सांसद सुनील कुमार सिंह के साथ बीजेपी प्रतिनिधिमंडल ने Jharkhand के डीजीपी अजय कुमार सिंह से मुलाकात की। पुलिस मुख्यालय में डीजीपी से मुलाकात में प्रतिनिधिमंडल ने राज्य में लगातार खराब होते कानून व्यवस्था को लेकर एक ज्ञापन भी दिया है।
बता दें, Jharkhand के अलग अलग जिलों में हाल के दिनों में हुई हत्या समेत अन्य बड़ी आपराधिक घटनाओं को लेकर प्रदेश भाजपा ने विधि व्यवस्था पर सवाल उठाया है। प्रदेश भाजपा का आरोप है कि Jharkhand में अपराधी बेलगाम हो गए हैं। संगठित अपराधियों में पुलिस का भय खत्म हो चुका है। इसी वजह से लोगों का विश्वास पुलिस पर से उठता जा रहा है। आपराधिक घटनाओं को लेकर प्रदेश उपाध्यक्ष सह सांसद सुनील कुमार सिंह के नेतृत्व में भाजपा के प्रतिनिधिमंडल ने पुलिस महानिदेशक अजय कुमार सिंह से पुलिस मुख्यालय में जाकर मुलाकात की और उन्हें ज्ञापन सौंपा। लंपी स्किन डिजीज की रोकथाम के लिए चलाया गया जागरूकता अभियान। गढ़वा और लोहरदगा में वायरल लंपी स्किन डिजीज से ग्रसित पशु मिलने के बाद अब Ranchi में भी लंपी जैसे लक्षण वाले पशु मिले हैं। इसकी वजह से चान्हो में एक गाय की मौत और अन्य गायों के बीमार होने की खबर सामने आई है, जिसके बाद Ranchi जिला पशुपालन विभाग ने चान्हो प्रखंड के कोको गांव में जागरूकता अभियान चलाया। बता दें, Ranchi जिला पशुपालन पदाधिकारी डॉक्टर अनिल कुमार ने बताया है कि चान्हो प्रखंड के कोको गांव में लंपी स्किन डिजीज जैसे लक्षणों के बाद बीमार पशुओं की मौत होने की सूचना मिली थी। इसकी सूचना मिलने पर Ranchi जिला पशुपालन विभाग की ओर से कोको, रघुनाथपुर और आसपास के इलाके में लंपी बीमारी से बचाव के लिए अनुशंसित गॉट पॉक्स का वैक्सीन गोवंशी जानवरों को दिया गया है। सर्किट हाउस में लगी भीषण आग। Ranchi के सर्किट हाउस में गुरुवार को आग लगने से अफरा तफरी माहौल हो गया। सर्किट हाउस के कर्मचारी और उसमें रुके हुए लोग भागकर सड़क पर चले आए। सर्किट हाउस में आग कैसे लगी यह स्पष्ट नहीं हो पाया है। आग लगने की सूचना पाकर फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया। बता दें, आग लगते ही कुछ कर्मचारियों ने आग बुझाने का प्रयास किया, लेकिन वह सफल नहीं हो पाए। पुलिस आशंका जता रही है कि शॉर्ट सर्किट होने की वजह से आग लगने की घटना हुई है। आग लगने से कई फर्नीचर जल गए हैं। वहीं सर्किट हाउस के कर्मचारियों ने बताया है कि हॉल से अचानक धुआं निकलने लगा। सिपाही नियुक्ति नियमावली मामले में 30 अक्टूबर को होगी अगली सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र और जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में सिपाही नियुक्ति नियमावली को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई हुई। इस दौरान अदालत को बताया गया कि इससे संबंधित मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है। इसके बाद अदालत ने अगली सुनवाई के लिए 30 अक्टूबर की तिथि निर्धारित की है। इस संबंध में सुनील टुडू सहित 60 याचिकाएं हाई कोर्ट में दाखिल की गई। याचिका में कहा गया है कि Jharkhand सरकार की ओर से बनाई गई सिपाही नियुक्ति नियमावली पुलिस मैनुअल के खिलाफ है। नई नियमावली में लिखित परीक्षा के लिए निर्धारित न्यूनतम क्वालिफिकेशन अंक निर्धारित करना भी गलत है, इसलिए उक्त नियमावली को निरस्त कर देना चाहिए। अदालत ने पूर्व में ही कहा है कि अदालत के अंतिम आदेश से नियुक्ति प्रक्रिया प्रभावित होगी। बता दें कि वर्ष 2015 में सभी जिलों में सिपाही और जैप के जवानों की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया गया था।
गढ़वा से गायब हुए छह बच्चे यूपी के सोनभद्र में मिले। स्वतंत्रता दिवस पर घूमने निकले गढ़वा जिला के खरौंधी थाना क्षेत्र के कसयड़वा टोला के गायब छह बच्चों का पता चल गया है। सभी यूपी के सोनभद्र जिले के चकिया गांव में सुरक्षित हैं। बुधवार की शाम गांव वालों ने बच्चों के स्वजन को सूचना दी। इसके बाद अनहोनी को लेकर चिंतित स्वजनों ने राहत की सांस ली है। अब बच्चों को लाने के लिए गुरुवार सुबह लोग चकिया जाएंगे। अरंगी पंचायत के कसयंडा टोला के छह छात्र स्वतंत्रता दिवस पर मंगलवार की सुबह घर से निकले थे। वह बुधवार शाम तक घर नहीं लौटे तो परिवार के लोगों को चिंता हुई और उन्होंने पुलिस को सूचना दी है। स्टील के बर्तनों में मिड डे मील खाएंगे बच्चे। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने स्वास्थ्य मंत्रालय से अलर्ट पर अमल करते हुए पीएम पोषण मिड डे मील में एल्युमिनियम बर्तनों को वर्जित करने को कहा है। इस संबंध में सभी राज्य सरकारों को पत्र प्रेषित किया गया। Jharkhand का शिक्षा विभाग फिलहाल इस पर विचार कर रहा है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की ओर से एक अगस्त को जारी पत्र में बताया गया है कि एल्युमिनियम के बर्तन में खाना बनाना तथा गर्म खाना रखने से बच्चे के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है। इस कारण इन बर्तनों की जगह अब स्टील के बर्तनों का उपयोग किया जाए। अब नए बर्तनों के लिए अलग से आवंटन भी देना होगा। धन्यवाद।